अब मैं इसके हर पहलू पर नहीं बोलूँगा जोतिश आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं ग्रहों की इस्थिती को देखकर कुछ भविश्वानिया करना है ना मैं चाता हूँ कि आप इसे समझे ज्यादतर समय जो लोग अच्छी भविश्वानि करते हैं ये वो लोग होते हैं जो आपको अतीत के बारे में सपश्ट रूप से बताते हैं या कुछ लोग आपको कल के बारे में सपश्टता से बताते हैं वो ग्रहों को देखकर नहीं बताते हैं वो आपको देखकर बताते हैं कुछ लोगों में एक intuition यानि सहज ग्यान होता है, वो बताते हैं योग सिखाने के बज़ाए अगर मैं चन्नई में बैठ कर बस लोगों का भविश्य बताऊं मैं उन्हें बता दूँगा कि उनके जीवन में अगले दस वर्षों में क्या होगा तीन दिनों में मेरा ऐसा नाम हो जाएगा कि आधा चन्नई लाइन लगा कर खड़ा होगा मेरे लिए बहुत आसान है, लेकिन योग केंद्र में भी ऐसे लोग हैं जोनोंने बहुत साधना की है, वो ये कर सकते हैं अगर वो कभी ऐसा करते हैं, तो मैं उन्हें खत्म कर दूँगा मैं उन्हें उस बकवास के साथ नहीं रहने दूँगा, हम उन्हें तुरंद बाहर निकाल देंगे क्योंकि किसी के भविश्य के बारे में बता कर, आप उसके जीवन की गुनवत्ता में कोई बदलाव नहीं लाते आप किसी भी तरह की सच्ची खुशाली नहीं लाते, आप सिर्फ उसे ज्यादा से ज्यादा अग्यानी बना रहे हैं, है न? अगर आपमें अपना कल जानने की शक्ती है तो आप सिर्फ अधिक अज्यानी, अधिक हैंकारी, अधिक मूर्ख, अधिक हानिकारक होंगे आप सामान्य नियमों से चलिए, ये ठीक है कल को जानना जरूरी नहीं है आप अभी इस तरह बने हैं आपके जीवन की गुणवत्ता और आपके होने का एक तरीका ऐसा है अगर आप आज कल को जानते हैं, तो आप आज में भागिदारी नहीं दिखाएंगे है ना? हाँ है ना? मान लीजे, मैं आपको बताओं, आप जो भी करें, आप नहीं मरेंगे आप दुनिया में गेर जिम्मेदाराना काम करेंगे या अगर मैं आपसे कहूँ, कल वैसे भी आप मर जाएंगे आप आज में भागिदारी नहीं दिखाएंगे, है ना? इसलिए आपको भविष्य नहीं जानना चाहिए भविष्य जानना आपके लिए जरूरी नहीं है क्या भविष्य बताया जा सकता है? हाँ, कभी-कभी लेकिन ये सौप्रतिशत नहीं होता ये कभी सौप्रतिशत नहीं होता हर वस्तू आप पर एक तरह का प्रभाव डालती है देखे, ये लोटा इसके आकार और इसकी धातू के कारण इसका एक तरह का प्रभाव है ये एक तरह का स्पंदन फैला रहा है अगर मैं इस लोटे को मुझे प्रभावित करने देता हूं मैं उससे अपने पास रखता हूं क्योंकि ये काफी अच्छा दोस्त है मैं प्लास्टिक का बरतन नहीं रख रहा क्योंकि मुझे उसकी कही चीजें पसंद नहीं है मैं इसे रखता हूं क्योंकि ये अच्छी चीजें कह रहा है मैं हमेशा अच्छी संगत में हूं जरा देखिए पर अब अगर मैं इस बरतन को मुझे बहुत अधिक प्रभावित करने देता हूँ तो धीरे-धीरे मैं एक बरतन जैसा बन जाऊँगा आपके साथ ऐसा होगा बहुत से लोग बरतनों जैसे हो गए हैं है ना वो चीजों को इतनी गहराई से प्रभावित करने देंगे वो वैसे ही बन जाएंगे अब मैं इस तामबे के बरतन को मुझे प्रभावित करने नहीं दूँगा पर मेरी संगत में होने के नाते वो इतना प्रभावित है आप देखेंगे आप एक और तामबे का बरतन लीजिए आप मुझे कुछ भी दीजिए आप मुझे कोई भी चीज दीजे मुझे बस 20 सेकंड दीजे मैं इसे अपने हाथ में रखकर आपको वापस दे दूँगा ये अलग होगा अगर आप समवेदन शील है तो आप महसूस कर पाएंगे कि ये बिलकुल अलग है तो सवाल सिर्फ ये है क्या आप चीजों को खुद को प्रभावित करने देंगे या आप उन्हें प्रभावित करेंगे ग्रह निश्चित रूप से बड़ी चीजे है तो उनके कुछ कमपन है उनके आसपास की हर चीज पर कुछ प्रभाव होता है अगर वो इस ग्रह के पास है तो हाँ, क्या आप जानते हैं? पूर्णिमा और अमावस्या के दिन, जो लोग थोड़ा मानसिक रूप से परेशान या असंतुलित हैं, बहुत अधिक असंतुलित हो जाते हैं. यहाँ तक किसागर पागल हो जाता है, है ना? क्या आप सभी पागल हो जाते हैं? महीने में दो बार? कुछ लोग कुछ नहीं कह रहे हैं. महीने में दो बार अगर ऐसा हो रहा है, तो आपने देखा होगा. वैसे भी, क्रिपय आपने परिवार से पूछें, वो बताएंगे. अब, उस व्यक्ति की तुलना में, जिसका मन असंतुलित है, आप अधिक स्थिर हैं, अधिक स्थापित हैं. चंद्रमा कहीं भी जाए, आप पागल नहीं होते हैं. अगर आप और भी ज्यादा स्थापित हैं, तो कोई ग्रह कहीं भी जाए, आप पागल नहीं होते, बस. आपके जीवन का उदेश और भागे आप तै करते हैं, कोई और नहीं बलकि आप. हाँ, हर चीज का प्रभाव होता है, पर उस प्रभाव से आप क्या बनाते हैं, वो फिर भी आपके हाथों में हैं, है न? पर अगर आप बेजान चीजों के धक्के खाने वाले हैं, तो हाँ, आपको धक्के दिये जा सकते हैं, उस हद तक ये सच है. मैं कहरा हूँ, जब आपके भीतर परमात्मा काम कर रहा है, जब निर्माता आपके भीतर काम कर रहा है, तो आप बेजान चीजों को अपने जीवन को प्रभावित क्यों करने दे रहे हैं? अगर आप इस आयाम को खुद में खिलने देते हैं, तो आप देखेंगे कि जीवन शांदार हो जाएगा, तारों को कहीं भी जाने दीजिए, ग्रहों को कहीं भी जाने दीजिए, आप वहीं जाएंगे जहां आप जाना चाहते हैं, आप जहां जाना चाहते हैं, या आप ब पता सकते हैं कि वो अगले पल क्या करेगा? वो कुछ ऐसा कर सकता है जो किसी ने कभी नहीं किया, है ना? अगर यहाँ कोई मूर्ख है, अगर आप उसे देखते हैं, तो आप कह सकते हैं, ठीक है, आप ऐसे जीएंगे. अगर वो इसे कागस पर लिखके दे सकते हैं, कि अपना जीवन ऐसे जीएंगे, तो क्या करें? मतलब आप बुद्धी का उपयोग करने से इंकार कर रहे हैं, है ना? मतलब आप सकते हैं, ना? मतलब आप झाल झाल झाल